ओम सिरी गनी शायनम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 14 अक्टूबर शनीवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मेस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपक हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिस से समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज किसी कारे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कारे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कारे का सुबारम करन चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात भूमी भवन वाहन आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकॉर्ण और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहता प्रदान करेगी बड़े आज उसमें आपको सफलता आवश्य मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवश्य रखता है नोकरी के लिए दी गई प्रतियोगी प्रिक्षा के प्रेणाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एका गर्चित रहें आपको सफलता आवश्य ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथ ही किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दरसन प्राप्त होगा आज सामाजिक वे रा आपका स्वाबीमान किसी भी परिस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर्ण कार रहे होगा एक्षित शिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबबी तथा जिम आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएंगे आपको हर काम बड़ी संजिदगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घहतक हो सकते हैं किसी रिष साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बंद रहेगा राज किये मामलों के कारों में बहुती आपको साफधानी बरतनी कियाव सकता है साथी साथ कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जांच पड़ता रखने के आवश्कता है अजनवी वे परिशित लोगों से वहवार में लेंदेन में साफधानी बरतने की आपको आवश्कता है खर्चों पर भी आप नियंतन रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी हद तक सुधार आएगा साथी साथ घर के लोगों के बीच किस रिष्टिती उत्पन हो सकती हैं किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई प्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है इसलिए आपको धहरें और सयम बनाकर रखना अति आवश्क हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ किसे रहने वाली हैं दोस्तों जो इन हैं जीवन साथी वे परिवार जनों का सयोग आपके आत्मवल वे आत्मविश्वास को बना कर रखेगा और आप तनावमुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिकता पर रहेगा जी इसने आपके आत्मविश्वास को बना कर रखेगा जिहां दोस्तों परिवार में आज सांती का वातावर रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर दिक खुसियां आपको आज प्राप्त होंगी दोस् दोस्तों आज आस्मिक धनलाव के प्राबल योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय पराप्त करेंगे नए कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साती सात कारे छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भागद प्रिणाम हासिर होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाएं भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी वैवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवशक है क्योंकि वर्तवान इस्थिति के कारण कार्रों की नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो कि आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगा दोस्तों बात कर आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आप अपने सेहत की छमताओं को बناएर रखते हुए अपने समीर काम dirt को पूरी सारा ựक्षमता के साथ करने में सफल हो सकेங्या, जैं दोस्तों आपका स्वास्त बहुत यह अच्छा रहेगा, आज आप अपने आपको तनावम और काफी उरजावान महसूस करेंगे साती साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक काटोरी में थोड़ा सरसो का तेल लें इसके बाद आप उसमें अपना चेहरा देखें फिर आप उस सरसो के तेल का किसी जवतमंद को दा भगवान शनिदेव का इसमनार करते हुए अवश्य करें जा दोस्तों ऐसा करने मात्र चेही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे यो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशनियों कंत करेंगे और आपके सभी कारें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान शनिदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्ष में जैशनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद